पृथ्वी की आंतरिक संरचना। पहले तो आप खुद बताओ कि पृथ्वी की प्रकृति के बारे में आप किस प्रकार अनुमान लगाते हैं? क्या आपके अनुमान के अनुसार पृथ्वी क्रिकेट की गेंद की तरह ठोस गेंद है या खोखली गेंद है, जिस पर चट्टाना की मोटी परत स्थल मंडल है? क्या आपने कभी टेलीविज़न पर ज्वालामुखी उद्गार दिखाते हुए चित्रों को देखा? ज्वालामुखी के चित्रों को देखा होगा। क्या आपने ज्वालामुखी से निकलते हुए गर्म लावा, मिट्टी, धुआँ, आग, मैग्मा याद है? पृथ्वी के आंतरिक भाग को अप्रत्यक्ष परमाणु के आधार पर समझा जा सकता है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी के आंतरिक भाग में न तो कोई पहुँच सका है न कोई पहुँच सकता है। ऐसा इसलिए आपको दो चीज़ें आपको खुद कर करनी पड़ेगी। एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एक चीज़ याद रखनी पड़ेगी कि ज्यों-ज्यों हम धरातल से नीचे की ओर जाते हैं, धरातल से गहराई में जाते हैं, तापमान बढ़ता है। ठीक है ना? एक प्रश्न आपके दिमाग में आना चाहिए जिसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा कि तापमान बढ़ने की दर क्या है। दर मतलब भाई 35 मीटर में तो एक डिग्री सेंटीग्रेड या 100 मीटर में तो एक डिग्री सेंटीग्रेड। समझ में आ रही नहीं आ रही? जैसे अपन ज्यों ज्यों वायुमंडल में ऊपर की ओर जाते हैं तापमान बढ़ता है, तो तापमान बढ़ने की दर तो पता है ना, एक सौ पैंसठ मीटर पर मी-, मीटर पर एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाता है, नहीं घट जाता है। समझ में आ रही नहीं आ रही? तो आपको एक प्रश्न तो आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि तापमान बढ़ने की दर क्या है। समझ में आई ये बात? ये प्रश्न आप पता करोगे। अब देखिए, तो इसका सीधा सा कारण क्या है? क्योंकि पृथ्वी के आंतरिक भाग में ना तो कोई पहुंच सका है ना कोई पहुंच सकता है। इसका मेजर कारण क्या होगा आपके पास? तापमान बढ़ता जाता है। पृथ्वी के धरातल का विन्यास मुख्यतः भूगर्भ में होने वाली वाली प्रक्रियाओं का परिणाम है। बहिर्जात और अंतर्जात प्रक्रियाएं। आप पृथ्वी पर जो धरातल का विन्यास देख रहे हैं, कहीं ऊंचा पर्वत, कहीं पहाड़, ठीक है ना, कहीं घाटी वगैरह वगैरह, ठीक है ना, उसके लिए पृथ्वी के भूगर्भ में होने वाली प्रक्रियाएं जनित ये ऊंचावत निर्मित होते हैं।
ठीक है ना? तो बहिर्जात बहिर्जात बलों के बारे में अगर अब मैं बात करूँ, देखिए पृथ्वी पर दो बल काम करते हैं, जैसे एक तो अंतर्जात, दूसरा बहिर्जात। ठीक है ना? अंतर्जात बल इसके कारण धरातल पर विषमकारी संरचनाएँ पैदा होती है। समझ में आ रही नहीं? जैसे प्लेट विवर्तनिक से पहाड़ बन जाना, ज्वालामुखी से डिगला बन जाना, क्रेटर बन जाना वगैरह वगैरह, ये अंतर्जात बलों से होते हैं। फिर बहिर्जात बल, तो अंतर्जात बल में आप किस किस से किस किस को लेंगे? अंतर्जात बल अगर बात करें तो आप दो चीज, एक तो भूकंप, दूसरा ज्वालामुखी, तीसरा एक्चुअली में सारे मिले जुले ही है, तीसरा प्लेट विवर्तनिक, प्लेट विवर्तन। ठीक है। हालाँकि प्लेट विवर्तन से ही भूकंप आता है, उसी से ही ज्वालामुखी उत्पन्न होते हैं, पर तीन नाम आपको पता होना चाहिए। ठीक है ना। तो ये क्या धरातल पर विषमताएँ पैदा करते हैं। फिर धरातल पर दो बल और काम करते हैं, अपरदन, अपक्षय। हालाँकि अपक्षय फर्स्ट है, अपरदन सेकंड है। ठीक है ना। ये क्या करते हैं अपरदन और अपक्षय? ये समताकारी प्रभाव पैदा करते हैं। ठीक है ना। कैसे? जैसे उत्तर के मैदान कैसे बने? उत्तर के मैदान बनने का कारण क्या था? उत्तर के मैदान बनने का कारण सीधा सा ये था कि अपरदन से मिट्टी और गाद ला लाकर ये भूसन्नति थी टेथिस सागर, उसको भर दिया गया। तो जो विषमताएँ थी वो समता में बदल दी गई। ठीक है ना। चलिए, तो बहिर्जात और अंतर्जात प्रक्रियाएँ लगातार भूदृश्य को आकार देती रहती है। अंतर्जात बल से विषमताएँ पैदा होती है, बहिर्जात बल से वापस समताएँ, तो ये निरंतर प्रक्रियाएँ चलती रहती है। अंतर्जात प्रक्रियाओं के प्रभाव को अनदेखा कर किसी भी क्षेत्र की भू आकृति की प्रकृति को समझना अधूरा होगा।
अगर आप भू आकृति समझना चाहते हैं तो आप अंतर्जात बलों को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। जैसे आपको कहे दक्कन का पठार है तो क्यों है, तो आपको समझना होगा कि कोई अंतर्जात बल था जैसे ज्वालामुखी फटा, उससे लावा निकला, वो लावा फैला, वो दक्कन का पठार बना। हिमालय है तो क्यों है? प्लेटों के आपस में अभिसरण से। समझ में आ रही नहीं? तो अंतर्जात प्रक्रिया के प्रभाव को अनदेखा कर किसी भी क्षेत्र की भू आकृति की प्रकृति को समझना अधूरा होगा। ठीक है ना? अर्थात किसी भी प्रदेश की भू आकृति को समझने के लिए भूगर्भिक क्रियाओं के प्रभाव को जानना आवश्यक है। मानव जीवन मुख्यतः अपने क्षेत्रीय भू आकृति से प्रभावित होता है, इसलिए भूपरिदृश्य के विकास को प्रभावित करने वाले सभी कारकों के विषय में जानना आवश्यक है। ये समझने के लिए कि पृथ्वी में कंपन क्यों होता है, सुनामी लहरें कैसे पैदा होती है, ये ज़रूरी है कि हमें पृथ्वी की आंतरिक संरचना का विस्तृत ज्ञान हो। ठीक है ना? पृथ्वी का निर्माण करने वाली भूपर्पटी से क्रोड तक सभी पदार्थ परता के रूप में विभाजित है। भूपर्पटी से क्रोड तक, ठीक है ना? तो अब एक दो दो एक दो पर्सन लिख लीजिएगा, दो पर्सन। एक पर्सन तो आपके दिमाग में ये होना चाहिए, धरातल पर धरातलीय ऊंचावच या विषमताओं का कारण क्या है। ठीक है, इसको एक अन्य तरीके से प्रश्न हो सकता है, एक अन्य तरीके से प्रश्न हो सकता है कि भूकंप और ज्वाला ज्वालामुखी का धरातल पर क्या प्रभाव पड़ता है। दूसरा प्रश्न क्या किस तरीके से बन सकता है? भूकंप और ज्वालामुखी का धरातल पर क्या प्रभाव पड़ता है।
ठीक है ना। ये जानना भी अत्यंत रोचक है कि वैज्ञानिकों ने कैसे इन परतों के संबंध में जानकारी प्राप्त की और प्रत्येक परत की विशेषताओं के बारे में अनुमान लगाया। और ये भी जानना बहुत बड़ी बात है, कैसे हमने कैसे जाना कि बीच में क्रोड है, भूपर्पटी से क्रोड तक विभिन्न परतों का अध्ययन कैसे, किस आधार पर किया। ठीक है ना। तो अब देखिए भूगर्भ की जानकारी के साधन। भूगर्भ की त्रिज्या छह हजार तीन सौ सत्तर किमी है। त्रिज्या का मतलब समझते थे ना, त्रिज्या का मतलब ये, ठीक है ना, ये तो ये कितनी है, यानी कि अगर आपसे कोई प्रश्न पूछे कि मुझे पृथ्वी के गर्भ में बीचा बीच जाना है तो कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी, छह हजार तीन सौ सत्तर किलोमीटर। तो अगर पृथ्वी का व्यास पूछे तो जस्ट इसका डबल कर देना, ठीक है ना। पृथ्वी की आंतरिक परिस्थितियों के कारण यह संभव नहीं है कि कोई पृथ्वी के केंद्र तक पहुंचकर उसका निरीक्षण कर सके या वहां के पदार्थ का कुछ नमूना प्राप्त कर सके। यह आश्चर्य की बात है कि ऐसी परिस्थितियों में भी वैज्ञानिक हमें यह बताने में सक्षम हुए कि भूगर्भ की संरचना कैसी है और इतनी गहराई पर किस प्रकार के पदार्थ पाए जाते हैं। इतना होने के बावजूद पृथ्वी की आंतरिक संरचना के विषय में हमारी अधिकतर जानकारी परोक्ष रूप से प्राप्त होती है। परोक्ष और प्रत्यक्ष, अप्रोक्ष। परोक्ष क्या होता है? किसी के माध्यम से, यानी कि हमें पृथ्वी की आंतरिक संरचना की जानकारी मैंने जाकर नहीं देखा, मैंने किसी माध्यम से, यानी भूकंप, ज्वालामुखी, इसके माध्यम से जाकर देखा। तो हमारी पृथ्वी भूगर्भ के बारे में जो अधिकांश जानकारी है वो किसके बाद, कैसे? परोक्ष। परोक्ष यानी अप्रत्यक्ष। तथापि ये जानकारी का कुछ भाग प्रत्यक्ष प्रेक्षणा और पदार्थों के विश्लेषण पर भी आधारित है, क्योंकि पदार्थ का विश्लेषण तो हमें करना ही पड़ेगा ना, ज्वालामुखी से जो भी पदार्थ निकला है उसका विश्लेषण तो हमें ही करना पड़ेगा। ठीक है। अब प्रत्यक्ष स्रोत देखिए, पृथ्वी से सबसे आसानी से उपलब्ध ठोस पदार्थ धरातलीय चट्टानें हैं।
धरातलीय चट्टानें देख सकते हैं अपन, अथवा वे चट्टानें जो हम खनन क्षेत्र से प्राप्त करते हैं। दक्षिणी अफ्रीका की सोने की खानें तीन से चार किलोमीटर तक गहरी है। दक्षिणी अफ्रीका की सोने की खान। तो प्रश्न, एक प्रश्न लिख लीजिएगा। पहला प्रश्न, सर्वाधिक सोना कहाँ होता है? सर्वाधिक सोना कहाँ उत्पन्न होता है? दूसरा प्रश्न, अफ्रीका की सोने की खाना के नाम बताइए। ठीक है, इससे अधिक गहराई में जा पाना असंभव है, यानी कि तीन चार किलोमीटर तक तो गहराई में जा सकते हैं, क्योंकि उतनी गहराई पर तापमान बहुत अधिक होता है। ये बात आ गई जो मैंने पहले ही सबसे पहले बता दिया आपको। खनन के अतिरिक्त वैज्ञानिक विभिन्न परियोजनाओं के अंतर्गत पृथ्वी की आंतरिक स्थिति जानने के लिए भूपर्पटी में गहराई तक छानबीन कर रहे हैं। संसार भर के वैज्ञानिक दो मुख्य परियोजनाओं पर काम कर रहे हैं। ये है गहरे समुद्र में प्रवेदन परियोजना यानी कि डीप ओशियन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट, और फिर समन्वित महासागरीय प्रवेदन योजना अर्थात इंटीग्रेटेड ओशियन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट। ठीक है, आज तक सबसे गहरा प्रवेदन, अभी तक जो सबसे गहरा प्रवेदन मतलब होल, ठीक है ना, ड्रिल, आर्कटिक महासागर में कोला क्षेत्र में 12 किलोमीटर की गहराई तक किया गया है। तो पृथ्वी के आंतरिक भाग में अगर कोई गहराई होल किया गया है तो वो कितना है? 12 किलोमीटर। आप इसकी तुलना मेरियाना ट्रेंच से न करें। आप ऐसे नहीं कहेंगे कि मेरियाना ट्रेंच वैसे भी 11-12 किलोमीटर गहरा है तो खड्डा खोदने की जरूरत कहाँ। मेरियाना ट्रेंच इज आल्सो धरातल, समझ में आ रही नहीं? जैसे हिमालय की चोटी धरातल का भाग है, उसी प्रकार मेरियाना ट्रेंच भी धरातल, ठीक है। इन परियोजनाओं तथा बहुत सी अन्य गहरी खुदाई परियोजना के अंतर्गत विभिन्न गहराई से प्राप्त पदार्थों के विश्लेषण से हमें पृथ्वी की आंतरिक संरचना से संबंधित असाधारण जानकारी प्राप्त हुई। ज्वालामुखी उद्गार प्रत्यक्ष जानकारी का एक अन्य स्रोत है।
क्यों? कि जब कभी भी ज्वालामुखी उद्गार से लावा पृथ्वी के धरातल पर आता है तो फिर उस लावे तो ये लावा प्रयोगशाला अन्वेषण के लिए उपलब्ध होता है। तो उसका हम प्रयोगशाला में ले जाकर अन्वेषण करा सकते हैं कि इनमें किन किन तत्वों की उपस्थिति है। इनमें किन किन तत्वों की उपस्थिति है। यद्यपि इस बात का निश्चय कर पाना कठिन है कि ये मैग्मा कितनी गहराई से निकला है। लावा, मैग्मा, एक चीज ध्यान रखना कि धरातल के जब तक अंदर रहता है मैग्मा, जब बाहर आता है तो लावा, ठीक है। तो मैग्मा और लावा आप साधारणतः एक पर्यायवाची के रूप में प्रयोग कर सकते हैं, पर वैज्ञानिक रूप से नहीं। समझ में आ रही नहीं आ रही? क्योंकि जब भी मैग्मा के बारे में बात करें तो मैग्मा में कंकड़, पत्थर, बोल्ड, राख, वाष्प और लावा सम्मिलित है। समझ में आ रही नहीं आ रही? और लावा पिघली हुई चट्टानें हैं केवल, बाकी राख अलग है, बोल्ड अलग है। अब अप्रत्यक्ष स्रोत, पदार्थ के गुणधर्म के विश्लेषण से पृथ्वी की आंतरिक भाग की प्रत्यक्ष जानकारी प्राप्त होती है। पदार्थ के गुणधर्म के विश्लेषण से खनन क्रियाओं से हमें पता चलता है कि पृथ्वी के धरातल में गहराई बढ़ने के साथ साथ तापमान और दबाव में भी वृद्धि होती है। ताप और दाब, ज्यों-ज्यों गहराई बढ़ेगी ताप और दाब में बढ़ोतरी होगी। इतना ही नहीं, हमें यह भी पता चलता है कि गहराई बढ़ने के साथ साथ पदार्थ का घनत्व भी बढ़ता है। क्यों? दाब बढ़ता है तो दाब बढ़ेगा तो घनत्व भी बढ़ेगा। तापमान, दाब और घनत्व में इस परिवर्तन की दर को आंका जा सकता है। पृथ्वी की कुल मोटाई को ध्यान में रखते हुए वैज्ञानिकों ने विभिन्न गहराइयों पर पदार्थ के तापमान, दबाव और घनत्व के मान को अनुमानित किया है। प्रत्येक परत के संदर्भ में इन लक्षणों का सविस्तार वर्णन हम करेंगे। तो एक चीज आपको हमेशा कंठस्थ रखनी है, वो ये है कि ज्यों-ज्यों गहराई की ओर जाएँगे तीन चीजें हमेशा बढ़ेगी, ताप बढ़ेगा, दाब बढ़ेगा और घनत्व बढ़ेगा। ताप, दाब और घनत्व, ठीक है ना, डेंसिटी।
चलिए, पृथ्वी की आंतरिक जानकारी का दूसरा अप्रत्यक्ष स्रोत उल्काएँ हैं। अब ध्यान रखना, कैसे उल्काएँ, कैसे, एक बहुत बड़ा सरप्राइज हो रहा है आपके दिमाग में, उल्काएँ कैसे, जो कभी-कभी धरती तक पहुंचती हैं। हालांकि हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि उल्काओं के विश्लेषण के लिए उपलब्ध पदार्थ पृथ्वी के आंतरिक भाग से प्राप्त नहीं होते। भाई उल्काएं तो आसमान से आई है, ठीक है ना, तो फिर वो कैसे पृथ्वी के आंतरिक जानकारी का स्रोत हो सकती है? कैसे? उल्काओं से प्राप्त पदार्थ और उसकी संरचना पृथ्वी से मिलती जुलती है। ये यानी कि उल्काएं वैसे ही पदार्थ के बने ठोस पिंड है जिनसे हमारा ग्रह पृथ्वी बना है। तो उल्काओं के द्वारा हम ये पता लगा सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेट पृथ्वी का निर्माण उसी पिंड से हुआ है जिस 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 प्रकार ये उल्काएं बनी, उल्का पिंड बने हैं। समझ में आ रहा नहीं आ रहा? पृथ्वी का निर्माण उसी प्रकार हुआ जिस प्रकार बुध हुआ है या शुक्र हुआ या उल्काएं बनी हैं। तो जो उल्काएं यहाँ आती है, उल्का पिंड आती हैं, उसके विश्लेषण के द्वारा इतना तो तय कर सकते हैं कि पृथ्वी का स्वरूप भी ऐसा ही रहा होगा, ठीक है ना। तो एक प्रश्न लिखिएगा, उल्काएं किस प्रकार पृथ्वी की आंतरिक संरचना को जानने का स्रोत हो सकती है? ठीक है ना। फिर अन्य अप्रत्यक्ष स्रोता में गुरुत्वाकर्षण, चुंबकीय क्षेत्र और भूकंप संबंधी क्रियाएं शामिल है। क्या क्या? गुरुत्वाकर्षण, चुंबकीय क्षेत्र और भूकंप संबंधी क्रियाएं। पृथ्वी के धरातल पर विभिन्न अक्षांशों पर गुरुत्वाकर्षण बल समान नहीं होता। एक चीज इंपॉर्टेंट, विभिन्न अक्षांशों पर समान रूप से गुरुत्वाकर्षण नहीं होता, ठीक है ना। कैसे? कि ध्यान रखना, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाएंगे हम भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर जाएँगे, ठीक है ना, तो गुरुत्वाकर्षण बढ़ता जाएगा। That is right. तो सर्वाधिक गुरुत्वाकर्षण बल ध्रुव पर, ठीक है ना, और ज्यों ज्यों भूमध्य रेखा से, जो भूमध्य रेखा पर गुरुत्वाकर्षण बल है यानी जीरो डिग्री पर जो गुरुत्वाकर्षण बल है, जरूरी नहीं कि उतना ही एक डिग्री पर हो, जितना एक डिग्री पर है वो जरूरी नहीं वो दो डिग्री पर भी हो, ठीक है ना। किसी भी अक्षांश पर समान गुरुत्वाकर्षण बल नहीं मिलेगा, ठीक है ना। इसको अपन यूँ ही कह सकते हैं, निम्न अक्षांश से उच्च अक्षांश की ओर जाते वक्त गुरुत्वाकर्षण बढ़ता है, उच्च अक्षांश से निम्न अक्षांश की ओर आते वक्त गुरुत्वाकर्षण घटता है। ये गुरुत्वाकर्षण ध्रुवों पर अधिक, भूमध्य रेखा पर कम होता है। पृथ्वी के केंद्र से दूरी के कारण गुरुत्वाकर्षण बल ध्रुवों पर अधिक और भूमध्य रेखा पर कम होता है। गुरुत्व का मान पदा-, पदार्थ के द्रव्यमान के अनुसार भी बदलता है, ठीक है। गुरुत्व का मान ध्यान रखना, गुरुत्वाकर्षण का सीधा संबंध द्रव्यमान का है। द्रव्यमान ज्यादा है, गुरुत्वाकर्षण बल भी ज्यादा है, ठीक है ना। ग्रेविटी फोर्स द्रव्यमान से सीधा संबंधित है, यानी कि कोई पदार्थ जिसका द्रव्यमान ज्यादा है तो उसका गुरु-, गुरुत्वाकर्षण बल भी ज्यादा है। तो द्रव्यमान की मात्रा बराबर गुरुत्वाकर्षण बल, यानी कि अनुक्रमानुपाती है। द्रव्यमान की मात्रा बढ़ती जाएगी, फिर द्रव्यमान की मात्रा बढ़ती जाएगी, द्रव्यमान की मात्रा बढ़ती जाएगी तो गुरुत्वाकर्षण भी बढ़ता जाएगा। तो इनमें संबंध कैसा हुआ? अनुक्रमानुपाती। ये भी शब्द याद रखना आप। कैसा हुआ? अनुक्रमानुपाती।
ठीक है? पृथ्वी के भीतर पदार्थ का असमान वितरण भी इस भिन्नता को प्रभावित करता है। अलग अलग स्थानों पर गुरुत्वाकर्षण की भिन्नता के अन्य, अनेक अन्य कारकों से भी प्रभावित होता है। इस गुरु, भिन्नता को गुरुत्वीय विसंगति कहा जाता है। ठीक है ना? अब शब्द लिखिए गुरुत्वीय विसंगति क्या है? गुरुत्वीय विसंगति का मतलब है कि पृथ्वी के भिन्न भिन्न भागों पर भिन्न भिन्न गुरुत्वाकर्षण बल का उपस्थित होना। भिन्न भिन्न भागों पर भिन्न भिन्न गुरुत्वाकर्षण बल का उपस्थित होना गुरुत्वीय विसंगति। That is right. गुरुत्वीय विसंगति हमें भूपर्पटी के पदार्थ के द्रव्यमान के वितरण की जानकारी देती है। गुरुत्वीय विसंगति, भाई यहाँ गुरुत्वाकर्षण ज़्यादा है, वहाँ कम है, एक्स स्थान पर ज़्यादा है, जैसे एक्स स्थान पर गुरुत्वाकर्षण ज़्यादा है, वाई स्थान पर कम है, ठीक है ना। तो हमें इतना तो कंफर्म पता चल गया कि एक स्थान पर भू प्रॉपर्टी की डेंसिटी ज़्यादा यानी कि घनत्व ज़्यादा है और वाई स्थान पर भू प्रॉपर्टी की डेंसिटी कम है। मैंने क्या बताया था? गुरुत्वाकर्षण बल डेंसिटी यानी के डेंसिटी यानी डेंसिटी यानी घनत्व, ठीक है ना। तो आप पता लगा सकते हैं ना भाई, जहाँ जैसे इस स्थान पर गुरुत्वाकर्षण बल ज़्यादा है, एक्स स्थान पर गुरुत्वाकर्षण बल ज़्यादा है, तो मीन्स क्या हुआ, घनत्व ज़्यादा है। यहाँ घनत्व गुरुत्वाकर्षण बल कम है तो घनत्व कम है। चुंबकीय संरक्षण भी भूपर्पटी में चुंबकीय पदार्थ के वितरण की जानकारी देते हैं। भूकंपीय गतिविधियां भी पृथ्वी की आंतरिक जानकारी का महत्वपूर्ण स्रोत है। ठीक है, अब इसी कारण हम भूकंप के बारे में थोड़ा सा अध्ययन करते हैं। भूकंप, भूकंपीय तरंगा का अध्ययन पृथ्वी की आंतरिक परता का संपूर्ण चित्र प्रस्तुत करता है। भूकंपीय तरंगा का अध्ययन पृथ्वी की आंतरिक परता का संपूर्ण चित्र प्रस्तुत करता है। भूकंपीय तरंगा से आप एक्चुअली में आप खुद सोचिए कि हम एक्चुअली में तरंगा के द्वारा आंतरिक स्वरूप का कैसे पता चलता है। जैसे आप सोनोग्राफी कराते हैं, पेट में जो भी चीज़ें आपको दिखाई दे जाती है, that is right.
साधारण भाषा में भूकंप का अर्थ है पृथ्वी का कंपन। ये एक प्राकृतिक घटना है। ऊर्जा के निकलने के कारण तरंगें उत्पन्न होती हैं जो सभी दिशाओं में फैलकर भूकंप लाती है। पृथ्वी में कंपन क्यों होता है? अब ध्यान दें, पहले तो भूकंप उत्पत्ति के कारण देखते हैं। प्राय भ्रंश के किनारे किनारे ऊर्जा निकलती है। भूपर्पटी की शैला में गहन दरारें ही भ्रंश होती है। अब आप एक प्रश्न लिख लीजिएगा इस एनसीईआरटी के अनुसार भ्रंश क्या है? भ्रंश के दोनों तरफ शैलें विपरीत दिशा में गति करती है। जहां ऊपर के शैलखंड दबाव डालते हैं वह आपस में घर्षण उन्हें परस्पर बांधे रहता है। फिर भी अलग होने की प्रवृत्ति के कारण एक समय पर घर्षण का प्रभाव कम हो जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप शैलखंड विकृत होकर अचानक एक दूसरे की विपरीत दिशा में सरक जाते हैं। एक्चुअली में भ्रंश दो सेलें एक दूसरे की विपरीत दिशा में खिंचाव होता है, ठीक है ना। सेला के मध्य विपरीत दिशा में खिंचाव मीन्स भ्रंश, और जहां खिंचाव बल काम कर रहा है वहीं भ्रंश घाटी बनेगी, वहीं भ्रंश बनेगी। इसके परिणाम स्वरूप ऊर्जा निकलती है और ऊर्जा तरंगें सभी दिशा में गतिमान होती है। वो स्थान जहां से ऊर्जा निकलती है भूकंप का उद्गम केंद्र कहलाता है। अब भूकंप का उद्गम केंद्र मतलब वो स्थान जहां से ऊर्जा निकलती है भूकंप का उद्गम केंद्र फोकस कहलाता है। इसे अवकेंद्र हाइपोसेंटर भी कहते हैं। अब इसका नाम अंग्रेजी में ध्यान रखें ना, हाइपोसेंटर। ऊर्जा तरंगें अलग अलग दिशाओं में चलती हुई पृथ्वी की सतह पर पहुंचती है। अब कैसे, यहाँ देखो कि कोई नहीं, ऊर्जा लिखा हुआ है कि ऊर्जा तरंगें जैसे भूकंप यहाँ पैदा हुआ, ठीक है ना, तो यूँ भी जाएगी किरण तरंगें, यूँ भी जाएगी, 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 भूकंप। तो ये क्या हुआ? उद्गम केंद्र। समझ में आ रही है कौन सा ये? अब देखना, भूतल पर वो बिंदु जो उद्गम केंद्र के समीपस्थ होता है अधिकेंद्र यानी एपिसेंटर कहलाता है। अब इसका सर्वाधिक नजदीक वाला कौन सा केंद्र है? ऊपर में सतह पर यह है, ठीक है ना। ये क्या कहलाएगा? अधिकेंद्र। क्या कहलाएगा? अधिकेंद्र। ध्यान रखना ये उद्गम केंद्र से 90 डिग्री तक रहता है, ठीक है ना। यानी कि आप यूँ समझ लीजिए कि जहाँ भूकंप की तरंगें सबसे पहले पहुँचती है अधिकेंद्र पर ही सबसे पहले तरंगें महसूस की जाती है। तो अधिकेंद्र क्या है? देखो, भूकंप केंद्र के सर्वाधिक नजदीक वाला धरातलीय बिंदु, यस, राइट। जहाँ सबसे पहले भूकंपीय तरंगें पहुँचती हैं, यस। जहाँ सबसे पहले भूकंप महसूस किया जाता है, यस, ठीक है ना। तो एक प्रश्न लिख लीजिएगा, अधिकेंद्र की तीन विशेषताएँ बताइए। अब भूकंपीय तरंगें क्या? सभी प्राकृतिक भूकंप स्थल मंडल में ही आते हैं। इस अध्याय में आगे आप पृथ्वी की विभिन्न परतों के बारे में हम पढ़ेंगे। अभी इतना समझ लेना पर्याप्त है कि स्थल मंडल पृथ्वी के धरातल से 200 किमी तक गहराई वाले भाग को कहते हैं। तो एक चीज तो कंफर्म हो गई, भूकंप मैक्सिमम 200 किलोमीटर गहरे तक उद्गम के अंदर होते हैं, ठीक है।
भूकंप मापी यंत्र सिस्मोग्राफ। अब सिस्मोग्राफ क्या है? भूकंप मापी यंत्र सतह पर पहुँचने वाली भूकंपीय तरंगों को अभिलेखित करता है। ठीक है। अब एक चीज और, भूकंप मापी यंत्र सिस्मोग्राफ सतह पर पहुँचने वाली भूकंपीय तरंगों को अभिलेखित करता है। तो पहला सवाल, भूकंप मापी यंत्र यानी सिस्मोग्राफ, वहाँ शब्द सिस्मोग्राफ आएगा। सिस्मोग्राफ क्या है? यहाँ क्या है? इस पर भूकंपीय तरंगा का अभिलेखीय वक्र दिखता है। ये वक्र तीन अलग-अलग बनावटी वाली तरंगों को प्रदर्शित करता है। बुनियादी तौर पर भूकंपीय तरंगें दो प्रकार की होती है, भूगर्भिक तरंगें और धरातलीय तरंगें। अब देखिए, ये जो है ना, ये ये जो दिख रहा है ना, ये भूकंप अभिलेखन है। समझ में आ रही क्या है? ठीक है ना। भूगर्भिक तरंगें उद्गम केंद्र से ऊर्जा मुक्त होने के दौरान पैदा होती है। भूगर्भिक तरंगें बॉडी वेव्स और पृथ्वी के अंदरूनी भाग से होकर सभी दिशाओं में आगे बढ़ती है, इसलिए इसे भूगर्भिक तरंगें कहा जाता है। भूगर्भिक तरंगें और धरातलीय शैला के मध्य आग्नेय क्रियाओं के कारण नई तरंगें उत्पन्न होती हैं, जिन्हें धरातलीय तरंगें कहा जाता है। अब देखिए, भूगर्भिक तरंगें भूकंप से तरंग निकली, ठीक है ना, तो शैला से टकराई। जैसे आपने हथौड़े से घंटे पर मारा, अब जो घंटा जो दूज रहा है और उससे जो वेव निकल रही है वो धरातलीय तरंग। समझ में आ रही नहीं आ रही? धरातल के साथ साथ चलती है ये तरंगें। कौन सी? धरातलीय तरंगा का वेग अलग अलग घनत्व वाले पदार्थों से गुजरने पर परिवर्तित हो जाता है। तरंगा का वेग अलग अलग घनत्व वाले पदार्थों से गुजरने पर परिवर्तित हो जाता है, ये तो हम जानते हैं। ठोस से द्रव, द्रव से गैस, अगर तरंगा का वेग बदल जाता है। अधिक घनत्व वाले पदार्थों में तरंगा का वेग अधिक होता है, दैट इज़ राइट. पदार्थों के घनत्व में भिन्नता होने के कारण परावर्तन और आवर्तन होता है, जिससे इन तरंगों की दिशा भी बदलती है। रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन होता है, परावर्तन और आवर्तन, मतलब तरंग की दिशाएँ मुड़ जाती है, समझ में आ रही? तरंगा की दिशाएँ मुड़ जाती है। तो इसी आधार पर तो हम पृथ्वी के आंतरिक भाग का पता लगा पाते हैं। भाई तरंग सीधी जा रही है और दिशा मुड़ी है तो इसका मतलब कंफर्म हुआ कि घनत्व में चेंजेज आया, बीच में हा, मतलब सॉलिड से लिक्विड फॉर्म में कुछ आया है। समझ में आ रही नहीं आ रही? भूगर्भीय तरंगें भी दो प्रकार की होती है जो निकलती है भूगर्भ से, पी और एस तरंगे, और इसकी वजह से धरातलीय तरंगे पैदा होती है, एल तरंगे। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? तो अगर आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछे कि धरातलीय तरंगे क्यों पैदा होती है, पी और एस जब चट्टाना से टकराती है तो चट्टाना से चट्टाने और पी और एस तरंगा के टकराहट से उत्पन्न होने वाली तरंगे धरातलीय तरंगे कहलाती है। समझ में आ रही नहीं आ रही? एक्चुअली में ये भूकंप उद्गम केंद्र है, यहाँ से पी एम एस निकली और बीच में चट्टाने तो आएगी, ये चट्टाने हैं, ठीक है ना। अब इनसे टकराई तो इनसे जो अब जो वेव बन रही है वो क्या कहलाती है? एल तरंग, ठीक है ना। तो भूगर्भिक तरंगें तो कौन सी हुई? पी एस। समझ में बैठ रही है दिमाग में? पी तरंगे तीव्र गति से चलने वाली तरंगे और धरातल पर सबसे पहले पहुँचती है, इन्हें प्राथमिक तरंगे भी कहती है, primary waves, P waves. P तरंगे ध्वनि तरंगा जैसी होती है, यानी अनुदैर्ध्य। पी तरंगे कैसी होती है? ध्वनि तरंगा के समान होती है। ध्वनि तरंगे कैसी होती है? अनुदैर्ध्य, ठीक है ना। ये ठोस, तरल और गैस तीनों प्रकार के पदार्थों से गुजर सकती है। कौन सी? प्राइमरी तरंगे, अनुदैर्ध्य तरंगे ठोस से, द्रव से, गैस से, तीनों से गुजर जाती है अनुदैर्ध्य तरंगे। एस तरंगे धरातल पर कुछ समय अंतराल के बाद पहुँचती हैं और ये द्वितीयक तरंगे कहलाती है, क्योंकि प्रथम बार पहुँची प्राइमरी तरंगे, दूसरी बार पहुँची सेकेंडरी तरंगे। एस तरंगा के विषय में एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि ये केवल ठोस पदार्थों के माध्यम से ही चलती है। एस तरंगा की एक महत्वपूर्ण विशेषता है, इसी विशेषता ने वैज्ञानिकों को भूगर्भीय संरचना को समझने में मदद की।
अब अगर आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछे, भूगर्भीय संरचना को समझने में सबसे महत्वपूर्ण तरंग कौन सी है? एस। एस क्यों? जैसे देखिए, ये पृथ्वी का केंद्र है और ये पृथ्वी है, भूकंप का केंद्र यहाँ है, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिएगा, ये प्राइमरी तरंगे तो निकल गई, थोड़ी रिफ्लेक्शन हो गई पर निकल तो गई ना, हैं। चलिए, ये सेकेंडरी तरंगे बस यहाँ तक ही आ रही है, आगे नहीं जा रही है, ये लास्ट। क्यों? तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ कोई द्रव है। इसका मतलब क्या हुआ? यहाँ द्रव है। तो इसलिए पृथ्वी का क्रोड लिक्विड फॉर्म में है, ये किससे पता चला? एस तरंगा से। समझ में आ रही नहीं आ रही? क्योंकि पी तरंगे तो आ रही है ना यहाँ, तो एस तरंगे नहीं आ रही है, राइट। परावर्तन रिफ्लेक्शन तरंगे प्रतिध्वनिक होकर वापस लौट आती है, जबकि आवर्तन से तरंगे कई दिशाओं में चलती है। भूकंप लेखी पर बने आरेख से तरंगा की दिशा और भिन्नता का अनुमान लगाया जाता है। धरातलीय तरंगे भूकंप लेखी पर अंत में अभिलेखित होती है और ये तरंगे ज़्यादा विनाशकारी होती है और इनसे सेल विस्थापित होती है और इमारतें गिर जाती है, क्योंकि ये चट्टाना के हिलने से उत्पन्न होती है। समझ में आ रही नहीं आ रही? ये चट्टाना से हिलने से उत्पन्न होती है।
भिन्न भिन्न प्रकार की भूकंपीय तरंगा के संचरित होने की प्रणाली भी भिन्न भिन्न होती है। भाई भिन्न भिन्न प्रकार के यानी एस पी एस एल, इनके संचरित होने की प्रणाली भी भिन्न भिन्न है। जैसे ही ये संचरित होती है तो शैला में कंपन पैदा होता है और पी तरंगा से कंपन की दिशा तरंगा की दिशा के समानांतर होती है, क्योंकि ये तरंगा की दिशा के समानांतर मतलब जैसे तरंग यूँ आ रही है तो यूँ हिलेगी, तो ये क्या हुआ, तरंगा की दिशा के समानांतर। समझ में आ रही नहीं आ रही? ये संचरण गति की दिशा पर ही पदार्थ में दबाव डालती है, ऊपर नीचे। इसके दबाव के फलस्वरूप पदार्थ के घनत्व में भिन्नता आती है और शैला में संकुचन और फैलाव की प्रक्रिया होती है, यूँ यूँ। अन्य तीन तरह की तरंगें संचरण गति के समकोण दिशा में कंपन पैदा करती है। एस तरंगे ऊर्ध्वाधर तल में तरंग की दिशा के समकोण कंपन पैदा करती है। ये ठीक है ना, इसलिए इनको अनुप्रस्थ कहा। ये तरंगे, हाँ, ये जिस पदार्थ से होकर गुजरती है उसमें उबार गर्त बनाती हैं। धरातलीय तरंगें सबसे अधिक विनाशकारी समझी जाती है। अब छाया क्षेत्र का उद्भव, लास्ट पैराग्राफ पढ़ाता हूँ आज, ठीक है। धीरे धीरे आपकी समझ विकसित होती जाएगी, मैं एक एक लेसन वीडियो डालता जाऊंगा। आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ठीक है ना, और कमेंट्स कीजिएगा। भूकंप लेखी यंत्र पर दूरस्थ स्थानों से आने वाली भूकंप तरंगें अभिलेखित होती हैं। यद्यपि कुछ ऐसे क्षेत्र भी हैं जहां कोई भी भूकंप तरंग अभिलेखित नहीं होती है, ऐसे क्षेत्र को भूकंपीय छाया क्षेत्र कहा जाता है। जैसे एस तरंगा के लिए तो मैंने बताया था, ये देखो 145, 145, 105, 105, ये छाया क्षेत्र है। अब मैं इसको पढ़ाता हूँ आपको।
विभिन्न भूकंपीय घटनाओं के अध्ययन से पता चलता है कि एक भूकंप का छाया क्षेत्र दूसरे भूकंप के छाया क्षेत्र से सर्वथा भिन्न होता है। पी और एस तरंगा का छाया क्षेत्र प्रदर्शित किया गया है अ और ब में, मैं वापस दिखाऊँगा आपको। और यह देखा जाता है भूकंप लेखी भूकंप अधिकेंद्र से 105 डिग्री के भीतर किसी भी दूरी पर पी और एस दोनों तरंगा का अभिलेखन करते हैं। 105 डिग्री का मतलब जैसे कि यहाँ भूकंप है, जैसे यहाँ भूकंप है तो ये 105, ठीक है ना। भूकंप लेखी अधिकेंद्र से 145 डिग्री से परे केवल पी तरंगा के पहुँचने को ही दर्ज करते हैं और एस तरंगे को अभिलेखित नहीं करते हैं। अतः वैज्ञानिकों का मानना है कि भूकंप अधिकेंद्र केंद्र से 105 और 145 के बीच का क्षेत्र दोनों प्रकार की तरंगा के लिए छाया क्षेत्र है और 105 के परे पूरे क्षेत्र में एस तरंगे नहीं पहुँचती। 105 से परे पूरे में नहीं पहुँचती क्या? इससे इससे पूरे एस तरंगे तो पहुँचती ही नहीं है। और 145, ठीक है ना, 145, 105 से 145 तक तो पी तरंगे भी नहीं पहुँचती। याद रखिएगा 105 डिग्री से 145 तक पी और एस दोनों नहीं पहुँचती, ठीक है ना। तो 105 से 145 तक का ये भूकंप छाया क्षेत्र कहलाता है, क्योंकि ना तो यहाँ पी पहुँचती है ना एस पहुँचती है। 145 से आगे पी तो पहुँच जाएगी बट एस नहीं पहुंचेगी। अब पी मुड़ गई, इस वजह से ये 145 का गैप हो गया। एस तो पहुँची ही नहीं, लिक्विड फॉर्म में आते ही एस जाम। एस तरंगा का छाया क्षेत्र पी तरंगा के छाया क्षेत्र से अधिक विस्तृत है, क्योंकि वो 105 भूकंप अधिकेंद्र से 105 से 145 तक पी तरंगा का छाया क्षेत्र एक पट्टी के रूप में पृथ्वी के चारों तरफ प्रतीत होता है। एस तरंगा का छाया क्षेत्र न केवल विस्तार में बड़ा है वरन पृथ्वी के 40 प्रतिशत भाग से भी अधिक है, 105 टू 105। अगर आपको भूकंप अधिकेंद्र का पता हो तो आप किसी भी भूकंप का छाया क्षेत्र रेखांकित कर सकते हैं। समझ में आ गई बात ये? कैसे? देखिए इधर एक बार मैं समझा देता हूं।
ये इसका केंद्र बिंदु है पृथ्वी का, ये भूकंप उद्गम केंद्र है। अब यहाँ से ये एस है, ठीक है, और ये पी है, ठीक है। अब ये टोटल तो एस का छाया क्षेत्र हो गया, ठीक है ना, ठीक है। और ये जो है ये पी का छाया क्षेत्र हो गया। समझ में आ गई कि नहीं आ गई? और ये टोटल यहाँ से 105, 100, 100, ये 105, 105, ये 145, ये 145। तो ये तो पी का एस का भेड़ा ही है और बाकी ये एस का तो है ही। तो सब, सब, सबसे अधिक छाया क्षेत्र किसका है? एस का छाया क्षेत्र है। The best, thank you.